Welcome to competition star. Hello dears, आज से हम लोग छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान पढ़ेंगे। तो ये छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान का पहला वीडियो है जिसमें हम लोग देखेंगे इतिहास, हिस्ट्री से रिलेटेड इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि आपके परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होने वाला है। इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा और जो भी इसका एक्स्ट्रा फैक्ट आप लोग को बताऊंगा उसको अच्छे से ज़रूर समझिएगा। यदि हो सके तो आप लोग नोट्स ज़रूर बनाइएगा, क्योंकि नोट्स से आप लोग रिवीजन करेंगे तो आप लोग को एग्ज़ाम में सॉल्व करने में काफ़ी सरलता होगी। तो ये पार्ट वन है, इसके अतिरिक्त और भी पार्ट आएंगे जिसको यदि आप लोग देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को ऑल पे रखिएगा ताकि जो भी वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन जल्द से जल्द प्राप्त हो सके। ठीक है, साथ में लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। निम्न में कौन दक्षिण भारतीय संस्कृति है जिसके अवशेष छत्तीसगढ़ में मिले हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा महापाषाणी संस्कृति। ये जो संस्कृति है ये दक्षिण भारतीय संस्कृति है, ठीक है, जिसका अवशेष छत्तीसगढ़ में मिला है। छत्तीसगढ़ के कहाँ मिला है? तो रायपुर में मिला है, ठीक है, छत्तीसगढ़ के रायपुर में मिला है और दुर्ग में मिला है, ये दोनों जगह में मिला है इसका अवशेष। और इसी तरीके से जैसे कि रायपुर और बिलासपुर में, रायपुर देखिए, रायपुर और बिलासपुर, इसको मैं शॉर्टकट में लिखूंगा, ठीक है, समझिएगा आप लोग। बिलासपुर में पूरा पाषाणकालीन उपकरण भी मिला हुआ है, पूरा पाषाणकालीन उपकरण याद रखिएगा, ठीक है। और रायगढ़, बिलासपुर और बस्तर, ठीक है, आर रायगढ़, आर जी कर दिया हूँ, रायगढ़, बिलासपुर, ठीक है, बीएसपी और बस्तर बीएसटी, ठीक है, ये तीनों जगह से क्या मिला है? मध्य पाषाणकालीन उपकरण मिला है, ठीक, मध्य पाषाण कालीन उपकरण, ये उपकरण मिला हुआ है। इसको आप लोग नोट्स में अपना इंक्लूड करिएगा। और जिन लोग पैड टेलीग्राम में ज्वाइन नहीं हुए हैं उन लोग पैड टेलीग्राम में जितना जल्दी हो सके ज्वाइन हो जाइएगा। और यदि ज्वाइन होने में कुछ भी दिक्कत आ रहा होगा तो आप लोग कॉल करके पूछ सकते हैं। बैसठ इकसठ चालीस बाईस छियासठ ये मेरा मोबाइल नंबर है, इसमें आप लोग पूछ सकते हैं, ठीक है। उसमें आप लोग को ये सभी शॉर्ट हैंड के साथ नोट्स प्रोवाइड कराया जाएगा।
और एग्जाम के टाइम में आप लोग को टेस्ट सीरीज भी प्रोवाइड कराया जाएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू, छत्तीसगढ़ में आर्यों का प्रवेश व प्रसार किस काल में हुआ है? तो आर्यों का प्रवेश और प्रसार हुआ है उत्तर वैदिक काल में। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। और देखिए ऋग्वैदिक काल में छत्तीसगढ़ का उल्लेख नहीं है, याद रखना छत्तीसगढ़ का उल्लेख ऋग्वैदिक काल में नहीं है। उत्तर वैदिक काल में क्या है? तो उत्तर वैदिक काल में एक उपनिषद है जिसका नाम है कौशितिक, कौशितकी, ठीक है, कौशितकी उपनिषद, उपनिषद इसमें वर्णन है। ये जो उपनिषद है ये उत्तर वैदिक काल का है, इसमें विंध्य पर्वत का उल्लेख है, ठीक है, विंध्य पर्वत का उल्लेख है और नर्मदा नदी का उल्लेख है जिसको रेवा के नाम से जाना जाता है। उस टाइम नर्मदा नदी को रेवा के नाम से जाना जाता है। ये दोनों उल्लेख है। इससे यह साबित होता है कि उत्तर वैदिक काल में कहीं ना कहीं छत्तीसगढ़ का उल्लेख है, ठीक है। तो इस प्रकार इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, और ये भी याद रखना कि नर्मदा नदी को उस टाइम रेवा के नाम से जाना जाता है, नर्मदा नदी को, ठीक। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, महाभारत में बस्तर के अरण्य क्षेत्र को कहा जाता है। तो बस्तर के अरण्य क्षेत्र को महाभारत में क्या कहा जाता था? तो उसको कांतर कहा जाता था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, ठीक है। और महाभारत में छत्तीसगढ़ का उल्लेख था, ठीक है, किसके रूप में? तो प्राग कोसल बोला जाता था, प्राग कोसल या फिर कोसल, ठीक, ये दोनों नाम के रूप में उल्लेख था। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। और देखिए ये प्राग कोसल और कोसल, ये जो ऑप्शन ए और बी दिया हुआ है इसमें कंफ्यूज मत होना, इसके नाम से जाना जाता था, लेकिन बस्तर के अरण्य क्षेत्र को बोला गया है यहाँ, तो ऑप्शन नंबर सी कांतर। आप लोग क्वेश्चन को पहले अच्छे से पढ़ के समझिएगा, डिकोड कीजिएगा, उसके बाद ऑप्शन को देख के राइट आंसर दीजिएगा, ठीक। नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ में स्थित दक्षिण कोसल की राजधानी थी। तो दक्षिण कोसल की राजधानी क्या थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा त्रावस्ती, ठीक है। त्रा अब देखिए त्रावस्ती यहाँ इसलिए लिया गया है क्योंकि त्रावस्ती जहाँ तक पहले माना गया है, है ना, तो इसके बाद और भी दक्षिण कोसल का राजधानी चेंज हुआ है। अब हमको क्या करना है, छत्तीसगढ़ में स्थित दक्षिण कोसल की राजधानी बोला है, तो हर समय में इसका राजधानी अलग-अलग बनते गया है ना, अलग-अलग बनते गया। तो हमको देखना है ऑप्शन, तो ऑप्शन ए में दिया हुआ है साकेत, बी में दिया हुआ है त्रावस्ती, सी में दिया हुआ है पाटलिपुत्र, डी में इनमें से कोई नहीं। तो अब ये तीन चीज़ हम लोग को मिला है, तो ये तीनों चीज़ में जो चीज़ पहला बना होगा, पहले बना होगा, उसको हम लोग इसकी राजधानी मानेंगे। तो इस प्रकार इसका पहला कौन सा बना है, बी बना हुआ है, त्रावस्ती। तो इस प्रकार इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, त्रावस्ती हो जाएगा। और ये हमको कैसे पता चला कि ये त्रावस्ती उस टाइम राजधानी थी, तो देखिए इसका पुष्टि कैसे हुआ है, तो जो चीनी यात्री ह्वेनसांग के बारे में आप लोग सुने होंगे, चीनी यात्री ह्वेन सांग, ठीक है, ये जो अपनी बुक है इनका एक यात्रा वृतांत, उसको बुक को बोला जाता है यात्रा वृतांत। बुक उस टाइम बुक नहीं बोला जाता था, उस टाइम जो भी लिखा हुआ था वो यात्रा के दौरान लिखा था, उसको उसका यात्रा वृतांत बोलते हैं, मतलब अपने यात्रा का उल्लेख करना, ठीक है। तो उसका नाम था, उस बुक का नाम था सी यू की, सी यू की। इसी बुक में छत्तीसगढ़ का ये जो त्रावस्ती है राजधानी के रूप में उल्लेख हुआ है। तो इसी से इस बात का पुष्टि होता है कि जो त्रावस्ती है वो दक्षिण कोसल की राजधानी था, ये इसका पुष्टि है, ठीक। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, मौर्यकालीन अभिलेख प्राप्त हुए हैं। मौर्यकालीन अभिलेख कहाँ से प्राप्त हुए हैं, तो वो हुए हैं सीता बेंगरा के गुफा से, जोगीमारा गुफा से। तो इसका दोनों आंसर सही है, दोनों ऑप्शन सही, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, ए और बी दोनों इसका राइट आंसर है। और देखिए मौर्यकालीन अभिलेख बोला है, तो मौर्यकालीन में सबसे सम्राट, सबसे ज़्यादा शक्तिशाली सम्राट कौन थे, तो सम्राट अशोक थे, ठीक है। और सम्राट अशोक ये मौर्यकालीन सम्राट हैं, है ना। इनका कार्य मतलब कार्यकाल नहीं बोल सकते, इनका शासनकाल कब कब चला है, तो 323 ईसा पूर्व से एक सौ चौरासी ईसा पूर्व, इसके मध्य इसका इनका शासनकाल चला है। और ये जो दोनों गुफा है इसमें इनके अभिलेख प्राप्त हुआ है। इसके अतिरिक्त एक और गुफा है, उसको भी आप लोग याद रखिएगा, जब उस गुफा को भी ऑप्शन में दे देना चाहिए था लेकिन नहीं दिया हुआ है। काबड़ा, काबड़ा का पहाड़, ठीक है, जो कि कहाँ है, तो जो कि रामगढ़ में है, ठीक है, रामगढ़ में है काबड़ा का पहाड़, रामगढ़। और रामगढ़ कहाँ है, तो रामगढ़ है सरगुजा जिला में, रामगढ़ है सरगुजा जिला में। यहाँ भी मौर्यकालीन जो अभिलेख है वो प्राप्त हुए हैं। और ये जो अभिलेख है, अभिलेख का भाषा कैसा है, तो अभिलेख का जो भाषा है वो ब्राह्मी लिपि में है, ठीक है, ब्राह्मी लिपि में है इसका भाषा, ठीक। और इसमें ये जो अभिलेख है, ये अभिलेख तो पता चल गया कि अभिलेख है, लेकिन ये इसमें क्या चीज़ पता चला है, तो इस अभिलेख में एक सुतनुका नामक देवदासी थी, देवदासी सुतनुका, और इसका जो प्रेमी है देवदत्त, सुतनुका नामक देवदासी थी और इसका प्रेमी है देवदत्त, इसका उल्लेख हुआ है इस अभिलेख में, ठीक है। ये जो सीता बेंगरा गुफा, जोगीमारा गुफा और काबड़ा पहाड़ गुफा है, इसमें जो मौर्यकालीन अभिलेख प्राप्त हुआ है उसमें सुतनुका नामक देवदासी और उसके प्रेमी देवदत्त जो है उसका उल्लेख हुआ है, ठीक। और देखिए जो सीता बेंगरा गुफा, इसको भी याद रखना आप लोग कि जो सीता बेंगरा गुफा होता है, ये जो सीता बेंगरा, एक सेकेंड, ठीक है, ये जो सीता बेंगरा गुफा होता है, है होता है नहीं मतलब ये है, ठीक है, तो ये भारत के सबसे प्राचीन नाट्यशाला है, भारत का सबसे प्राचीन नाट्यशाला माना जाता है। भारत का सबसे प्राचीन नाट्यशाला कौन सा है? तो सीता बेंगरा का गुफा, ठीक है। और यहाँ क्या मिला है मौर्यकालीन समय से? तो मौर्यकालीन समय में यहाँ का सिक्का भी मिला है, मौर्यकालीन आहत सिक्का बोला जाता है जिसे, ठीक है। ये कहाँ मिला हुआ है? तो ये मिला हुआ है अकलतरा में, अकलतरा, ठीक है, अकलतरा में मिला है, ठठारी में मिला हुआ है, बार में मिला हुआ है, बिलासपुर में मिला हुआ है, ये चारों जगह में यहाँ का सिक्का भी मिला हुआ है छत्तीसगढ़ में, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत की सबसे प्राचीन नाट्यशाला पाई जाती है। देखिए कोस आप लोग इसको अच्छे से पढ़िएगा और लास्ट में आप लोग से फीडबैक लिया जाएगा, तो आप लोग फीडबैक का आंसर कमेंट में ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि ये हेल्पफुल रहता है, वो फीडबैक आप लोग को लास्ट में बताया जाएगा। भारत की सबसे प्राचीन नाट्यशाला पाई जाती है, तो ये कहाँ पाया जाता है? सीता बेंगरा गुफा में, जोगीमारा गुफा में, कार्ले गुफा में। तो देखिए मैं अभी आप लोग को ऊपर में बताया हूँ, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए सीता बेंगरा गुफा में हो जाएगा। और ये कब, देखिए प्राचीन नाट्यशाला माना जाता है, लेकिन ये कब से चालू हुआ है? तो मौर्य काल से। मौर्यकालीन यहाँ जो अभिलेख मिला हुआ है इसी के वजह से ये प्राचीन नाट्यशाला माना जाता है, ठीक। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, रायपुर जिले के किस स्थान से बौद्ध भिक्षुणियों का एक विहार मिला है? तो बौद्ध भिक्षुणियों का एक विहार मिला है बोला है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तुरतुरिया। ये कौन से जिले में आता है? रायपुर जिले में आता है। और इसमें भगवान बुद्ध की भी एक प्रतिमा मिला हुआ है, भगवान बुद्ध की भी एक प्रतिमा मिला हुआ है, प्रतिमा जो कि आज भी विद्यमान है वहाँ, ठीक है। यदि घूमने जाओगे तो देख लेना। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, सातवाहन नरेश अपिलक की एकमात्र मुद्रा रायगढ़ जिले के किस स्थान से प्राप्त हुई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा B, Balpur. Option number B इसका राइट आंसर है। और ये बालपुर के निकट, बालपुर के निकट महानदी, महानदी के पास मिला हुआ है, ठीक है।
और देखिए इस टाइम जो सातवाहन नरेश थे इनके कार्यकाल के समय व्यापार कहाँ से होता था? तो उस टाइम व्यापार होता था रोम देश से। रोम एक देश है, ठीक है, अदर कंट्री है, रोम से होता था, है ना। अदर कंट्री में आता है रोम, फ्रांस में आता है मेरे ख्याल से रोम, ठीक है। जिन लोग ज्योग्राफी के अच्छे खासे स्टूडेंट उन लोग कमेंट करके बताना रोम फ्रांस में है कि कहाँ है, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट देखने से पहले इसके और कुछ कुछ एक्स्ट्रा बात जान लीजिए, जैसे कि अभी जहाँ तक याद आ रहा है मेरे को, रोम के सोने का सिक्का भी मिला हुआ है। रोम का जो सोने का सिक्का है, सोने का सिक्का वो कहाँ से मिला हुआ है? तो वो मिला हुआ है बिलासपुर से, बीएसपी बिलासपुर से मिला हुआ है, ठीक है, बिलासपुर के चकरबेड़ा से, ठीक, चकरबेड़ा, चकरबेड़ा याद रखिए, बिलासपुर के चकरबेड़ा से मिला हुआ है। तो इससे क्या पता चलता है कि बिलासपुर से मान ले जाए मिला है सोने का सिक्का, तो हम लोग इसका ये अनुमान लगा सकते हैं कि इनके टाइम में जो बिलासपुर था वो अधिक समृद्ध था। क्यों? क्योंकि यहाँ सोने का सिक्का मिला है। मतलब जैसे देखिए अभी समृद्ध कौन से एरिया को मान सकते हैं? रायपुर को, रायपुर, ठीक है, अदर जिला भी है लेकिन एग्जाम्पल के तौर पे रायपुर को समृद्ध मान सकते हैं क्योंकि वहाँ हर चीज़ है। तो जब आने वाले तीन चार सौ साल बाद जब वहाँ उस ज़माने के लोग, ठीक है, हमारे भावी पीढ़ी के लोग खुदाई करेगा तो उन लोग को कुछ प्राप्त मिलेगा अभिलेख टाइप का, तो उन लोग भी बोलेंगे कि उस टाइम जो रायपुर था वो दूसरा नाम हो जाएगा चेंज होके, है ना, दूसरा नाम हो जाया रहेगा, तो उन लोग भी बोलेंगे कि ये समृद्ध था, ठीक है, इस टाइप से ये मिलेगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, वाकाटक नरेश नरेशों को बस्तर के किस राजवंशी शासक से संघर्ष हुआ है? तो बस्तर के किस राजवंशी शासक से संघर्ष हुआ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नल वंश से, नल नागवंश, ठीक है, इसको बोला जाता है नल नागवंश। और इसका शासक कौन है? तो भावदत्त, भावदत्त वर्मन इसके शासक थे, ठीक है। और वाकाटक नरेश इसका सामना भावदत्त वर्मन से हुआ, तो इसमें भावदत्त वर्मन जो है वो जीत गया प्रथम में, ठीक है। अब वाकाटक नरेश हार गया, तो वाकाटक नरेश हारा है, तो इस नरेश का क्या नाम है? वाकाटक नरेश का, तो जो हारा हुआ है इस नरेश का नाम है नरेंद्र सेन, नरेंद्र सेन। और इसकी राजधानी थी नंदीवर्धन। उस टाइम इसकी राजधानी कहाँ थी? तो राजधानी थी नंदीवर्धन, ठीक, जो कहाँ है? नागपुर में, देखिए कई लोग कमेंट करके बोलते हैं कि राइटिंग नहीं बनता, तो राइटिंग इसलिए नहीं बनता क्योंकि ये पेन टैब में उतना अच्छे से लिखते नहीं बनता, ठीक है। जब अपना भी चैनल अच्छे से बड़ा हो जाएगा, आप लोग का सब जितने लोग अच्छे से ज्वाइन होंगे उससे कुछ इनकम होगा, उससे आप लोग का जो ये पढ़ाने का मेथड है उसमें भी आप लोग को इम्प्रूव करा के पढ़ाया जाएगा, ठीक है। तो अभी आप लोग थोड़ा कन्विंस कीजिएगा, जितना बन रहा है उस पर थोड़ा अच्छे से फोकस कीजिएगा, क्योंकि यहाँ कंटेंट मायने रखना चाहिए आप लोग को, ठीक है। तो देखिए जो नरेंद्र सेन थे ये हार गए भावदत्त वर्मन से, तो अब ये हारे तो अब बदले की भावना आ गया, तो इनका जो वो आया, क्या आया, उत्तराधिकारी आया पृथ्वी सेन टू, पृथ्वी सेन टू, ठीक है, ये आया। और भावदत्त वर्मन का उत्तराधिकारी कौन आया, तो भावदत्त वर्मन का उत्तराधिकारी आया अर्थपति। तो अब ये अपने पापा का बदला लेने आया और इसको युद्ध में ललकारा, तो इस बार ये जीत गया, पृथ्वी सेन टू जीत गया, ठीक है, मतलब वाकट एक नरेश जीत गया। तो ऐसा चलते जाता है नाम इन लोग का, ठीक। और, और इसके बारे में आप लोग को मैं क्या बता सकता हूँ, जो स्कंद नरेश है, ठीक है, स्कंद वर्मन, स्कंद वर्मन ये कौन से आया, अर्थपति का आया, ठीक है, इसका वंशज आया स्कंद वर्मन। इसके बाद ये क्या किया है, ये दक्षिण कोसल में पुनः, अब ये हार तो गया लेकिन इसका जो वंशज आया ये दक्षिण कोसल में पुनः क्या किया था, नल वंश का, नल वंश का पुनर्स्थापना किया, पुनर्स्थापना याद रखना, नल वंश का पुनर्स्थापना कौन किया, तो स्कंद वर्मन, ठीक, इसको याद रखिएगा। और ये किसका उत्तराधिकारी था, तो अर्थपति का, ठीक है, अर्थपति का उत्तराधिकारी था। अब नेक्स्ट देखते हैं, महाकांतर की पहचान किस क्षेत्र से की जाती है। तो देखिए महाकांतर की पहचान, तो इसका पहचान बस्तर सिहावा के जंगली प्रदेश से होता था, ठीक, बस्तर सिहावा के जंगली प्रदेश से होता था। तो इस प्रकार इसका right answer option number A है, ठीक। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन, समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति में कोसल के शासक का नाम क्या था? तो कोसल के शासक का नाम क्या था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा महेंद्र, क्योंकि महेंद्र नाम था, है ना। और ये कहाँ का, इसके प्रयाग प्रशस्ति में कोसल के शासक महेंद्र था।
और ये कोसल के शासक हुआ, ठीक है। और इस टाइम महाकांतर, महाकांतर भी एक अलग प्रांत था। तो महाकांतर का शासक कौन था? तो व्याघ्रराज, व्याघ्रराज महाकांतर का शासक था, ठीक, याद रखिएगा। आप लोग को बताने में थोड़ा लेट इसलिए हो जा रहा है क्योंकि देखिए सभी चीज़ का एनालाइज करना तो थोड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि अब माइंड है मेरा भी, ठीक है, याद आना रिकॉइल होना थोड़ा लेट से होगा, लेकिन याद आ जाता है, ठीक, क्योंकि आप लोग को याद कर करके बताना पड़ता है ना। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, किस वंश को अमरार या अमरज भी कहा जाता है? तो अमरार या अमरज किसको कहा जाता है? तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है सरभपुरिया। तो सरभपुरिया ये अमरार या अमरज कहा जाता है। और ये सरभपुरी का जो राज चिन्ह है, राज चिन्ह वो क्या है? गजलक्ष्मी। गजलक्ष्मी सरभपुरी का राज्य चिन्ह है, याद रखिएगा। और इसका अंत किसके द्वारा हुआ है? तो इसका अंत हुआ था पांडुवंश के द्वारा, पांडुवंश के द्वारा इसका अंत हुआ था। और इसकी राजधानी क्या थी? तो इसकी राजधानी थी सरभपुर, सरभपुर, ठीक है। आप लोग भी नोट्स बना के अच्छे से याद रखिएगा, तभी आप लोग को याद होगा। देखिए मैं इसको चार साल पहले पढ़ा था, उसको आप लोग को अभी बता रहा हूँ, ठीक है। तो इसलिए आप लोग भी ऐसा पढ़िएगा कि चार साल बाद या दस साल बाद आप लोग को कहीं एनालाइज करना पड़े तो आप लोग भूले ना, ठीक है। इसका राजधानी ये पता चल गया सरभपुर। और इसका उपराजधानी, उपराजधानी क्या था? तो इसका उपराजधानी था श्रीपुर, श्रीपुर इसका उपराजधानी था। और ये जो सरभपुरी वंश है, सरभ वंश, इसका संस्थापक कौन था? तो इसका संस्थापक था नरेंद्र प्रसन्न मात्र, नरेंद्र प्रसन्न मात्र, ठीक है, ये इसके संस्थापक था। और इसका अंतिम नरेश कौन था जिसको पांडु वंश के द्वारा अंत किया गया? तो इसका अंतिम नरेश था प्रवरराज, प्रवरराज, ठीक है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, श्रीपुर के किस पांडुवंशी शासक ने सकल कोसलाधिपति की उपाधि धारण की? तो सकल कोसलाधिपति की उपाधि किसने धारण किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा महाशिवगुप्त तीवरदेव, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है, ठीक है। और ये जो पांडुवंशी है इसको एक तरीके से कई लोग सोमवंश भी बोलते हैं। हालांकि ये पांडुवंशी वाला सोमवंश अलग है और ये एक अलग प्रकार का भी सोमवंश होता है, ये अलग प्रकार का नहीं, ये एक अलग भी होता है, ठीक है। तो ये जो पांडुवंशी इसको किसी रीजन के वजह से सोमवंश बोला हो जाएगा और सोमवंश एक अलग होता है, ठीक।
और इसका दो शाखा था, पांडुवंश शासक का दो शाखा था। क्या क्या शाखा था? तो पहला शाखा था इसका दक्षिण कोसल, दक्षिण कोसल जो कि मुख्य शासक, मुख्य शाखा था, ठीक, दक्षिण कोसल। दूसरा शाखा था अमरकंटक के आसपास का, जो एक क्या बोलते हैं उसका नाम है मेकले, मेकल, ठीक है, मेकल स्थान जो कहाँ है, अमरकंटक के आसपास है, ठीक है, आसपास, अमरकंटक के आसपास का इलाका है। ये इसका दो शाखा था। और इसका जो वंश का प्रथम राजा कौन है? पांडु वंश का प्रथम राजा है उदयन, उदयन, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका प्रथम राजा है। जब भी आप लोग को क्वेश्चन में पूछ लिया जाएगा कि पांडु वंश का प्रथम शासक कौन है, ऑप्शन में ये चारों दे दिया रहेगा, तो आप लोग टिक किसको लगाइएगा? उदयन को, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, किस पांडुवंशीय शासक का शासनकाल दक्षिण कोसल का स्वर्णकाल कहलाता है? तो देखिए दक्षिण कोसल का स्वर्णकाल बोला है तो ये कौन सा कहलाता है? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है, महाशिवगुप्त बाला अर्जुन, ठीक। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, बस्तर के कोरापुर क्षेत्र के नल नागवंशी राज्य का अंत किसने किया? तो नल नागवंशी राज्य का अंत किया है कलचुरियों ने। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है, ठीक है। ये जो नल नागवंशी है ये किसके समकालीन नागवंशी है? तो देखिए आप लोग को पहले बताया हूं, ये वाकाटक, वाकाटक जो वंश है इसके समकालीन है, मतलब इसी के काल का है, ठीक है। और नग नल नागवंश के संस्थापक कौन है? तो इसके संस्थापक वो है सिसुक, सिसुक इसके संस्थापक है, ठीक। जो विलास तुंग आप लोग सुने हैं नाम, विलास तुंग कौन है? एक सेकेंड, विलास तुंग, विलास तुंग ये कौन है आप लोग जानते हैं? ये वही शासक है जो राजीव लोचन मंदिर का निर्माण करवाया है, राजीव लोचन मंदिर, ठीक है, राजीव लोचन मंदिर का निर्माण करवाया है। ये वही शासक है जो कि किस वंश का है? नल नागवंश का है, ठीक है। कब करा है? तो 290 ईसा से 960 ईसा के मध्य कार्य मतलब शासनकाल था इनका, ठीक। और इनका जो अंतिम शासक है, अंतिम शासक तो वो कौन है? तो अंतिम शासक जो था वो, वो था नरेंद्र धवल, नरेंद्र धवल, ये इनका अंतिम शासक था, याद रखिएगा। और देखिए इस टाइम जो मंत्री होता है, मंत्री तो आप लोग जानते होंगे, अभी मंत्री बोलते हैं जिसको हम लोग, तो उस टाइम मंत्री को क्या बोला जाता था पता है? उस टाइम मंत्री को प्रेगदा बोला जाता था, मंत्री को प्रेगदा। और महामंडलेश्वर किसको बोला जाता था? महामंडलेश्वर, मंडलेश्वर, महामंडलेश्वर बोला जाता था, जिसके एक लाख, एक लाख गांव का अधिपति था। एक लाख गांव के अधिपति वाले जो व्यक्ति होता है उसको महामंडलेश्वर बोला जाता है, याद रखना। आप लोग को क्वेश्चन कहीं से भी घुमा के पूछ सकता है, जैसे कि पूछ देगा कि नल नागवंशी के समय प्रेगदा का अर्थ क्या होता था, तो उसमें दे देगा मंडली, ए, मंत्री, फिर सचिव, फिर क्या बोलते हैं और, और कुछ भी ऑप्शन दे दिया रहेगा, ठीक है। तो इस प्रकार आप लोग मंत्री को टिक लगाइएगा। या महा, महामंडलेश्वर का मतलब क्या होता है नल नागवंशी के समय, ये दे दिया रहेगा, जिसमें मंत्री दे देगा, एक लाख गांव के अधिपति दे देगा, या फिर कर वसूलने वाला, या फिर क्या दे देगा, मुखिया। तो इस टाइप से ऑप्शन दे दिया रहेगा। तो आप लोग क्या करना, एक लाख गांव के अधिपति, ठीक है, इसको वो करना, टिक करना। तो इस प्रकार से आपको तोड़ मड़ोड़ के क्वेश्चन पूछ सकते हैं। इसलिए बोलता हूँ हर डाइवर्जन में आप लोग क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा। इसीलिए बार बार बोलता हूँ नोट्स ज़रूर बनाना, क्योंकि नोट्स ही क्या है, मेन चीज़ है जो रिवीजन कर सकते हैं। अपना हाथ का लिखा हुआ अपने को याद रहता है, तभी मैं नोट्स से पढ़ कर याद है मेरे को, ठीक है। वरना यदि मैं भी नोट्स नहीं बनाता तो कुछ नहीं होता। और आप लोग के पास बहुत मौका कम है समझिए, क्योंकि अभी देखिए चुनाव आ रहा है, चुनाव आएगा, जो भी गवर्नमेंट रहेगा वो अभी क्या करेगा, हर डायमेंशन में क्या करेगा, जॉब निकालेगा, हर डायमेंशन में जॉब निकालेगा, अभी बहुत जॉब निकलने वाला है। तो आप लोग को इसी टाइम अपने नाम पे एक जॉब रिजर्व रखना है, ठीक है। अगर इस टाइम आप लोग जॉब नहीं ले पाएंगे तो इसके बाद चुनाव हो जाएगा, तो जो गवर्नमेंट है वो अब अपने अपने जो जेब है उसको भरेगा ना पैसे से, तो उस टाइम जॉब नहीं निकालेगा, क्योंकि अभी अभी निकाला रहेगा तो कम से कम दो से चार साल वेट करवाएगा। तो इतना साल वेट करने से अच्छा अभी जितना ज़्यादा हो सके आप लोग मेहनत कीजिएगा। पूरा हर चीज़ एक छोटा सा बिंदु से लेके बड़े बिंदु को भी आप लोग को पता होना चाहिए हर तरीके से। याद रखना, कोई क्वेश्चन छोटा नहीं होता ना कोई क्वेश्चन सरल नहीं होता। कभी-कभी सरल क्वेश्चन में ही हम लोग क्या हो जाते हैं, उसका आंसर देने के लिए भूल जाते हैं या फिर छोड़ डालते हैं, ठीक है, नहीं तो याद नहीं होता और उसको रिकॉल नहीं कर पाते। और यदि रिकॉल करना चाहते हैं तो जो आता भी है क्वेश्चन, उस आने वाले क्वेश्चन को भी हम लोग भूल जाते हैं, तो ये होता है। इसलिए आप लोग इसको अच्छे से बोल रहा हूँ नोट्स के थ्रू पढ़िएगा, ठीक। देखिए इसका आंसर क्या होता है, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी सरगुजा, क्योंकि छत्तीसगढ़ क्षेत्र किस राज्य शासकों का वंश रक्सेल था, तो ऑप्शन नंबर बी सरगुजा। जहां रक्सेल वर्ड दिखा सरगुजा पे टिक मार देना, ठीक, क्योंकि क्वेश्चन में भी पढ़ा नहीं था, रक्सेल दिखा मतलब सरगुजा राइट आंसर। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 17, छत्तीसगढ़ का वास्तविक राजनीतिक इतिहास किस राजवंश की स्थापना के साथ आरंभ होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कलचुरी राजवंश। कलचुरी राजवंश सबसे अधिक शासन करने वाला राजवंश है। सबसे अधिक छत्तीसगढ़ में शासन कौन किया है? तो कलचुरी राजवंश किया है, ठीक है। और इसका मतलब इसका शासनकाल जो है, शासनकाल 9 सदी तक माना जाता है, 9 सदी तक। 9 सदी मतलब 875 से 1741 ईसा पूर्व, ठीक है, इतना तक माना जाता है। और इसके दो शाखा थे, पहला शाखा था रतनपुर, रतनपुर, दूसरा शाखा था रायपुर, ठीक है। इसके दो शाखा थे, दो शाखा, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 18, किस कलचुरी शासक ने तुम्माड़ के स्थान पर रतनपुर को अपनी राजधानी बनाई? तो तुम्माड़ के स्थान पर रतनपुर को अपनी राजधानी बनाई रत्नराज या रत्नदेव। ऑप्शन रत्नदेव प्रथम है ना, ये रत्नराज है और रत्नदेव प्रथम, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। इनके पिता कौन थे? तो इनके पिता थे कमलराज, पिता कमल राज, ठीक है, जिनका शासनकाल कब था? एक सौ बीस से सॉरी एक हज़ार बीस से एक हज़ार पैंतालीस ईसा पूर्व, ठीक है, इनका शासनकाल था। और इसके जो रत्नदेव है, इनके पुत्र का शासनकाल, पुत्र कौन है? तो पुत्र है पृथ्वीदेव, पृथ्वीदेव प्रथम, ये इसके पुत्र है। इसका शासनकाल कब था? तो इसका शासनकाल था एक हज़ार पैंसठ से नब्बे ईसा पूर्व, एक हज़ार पैंसठ से एक हज़ार नब्बे ईसा पूर्व, ठीक है, ईसा पूर्व। और स्वयं रत्नदेव का शासनकाल कितना था? तो इसका 1045 से 1065 ईसा पूर्व इसका वो था शासनकाल था। याद रखिएगा, आप लोग को शासनकाल भी पूछ सकता है, ठीक है। और जो ये रतनपुर, देखिए रतनपुर को अपनी राजधानी बनाई, मतलब उस टाइम जो रतनपुर था वो क्या था, समृद्ध नहीं था। उस टाइम मणिपुर नाम का एक गांव था, ठीक है, मणिपुर नाम का एक गांव था, याद रखिएगा, मणिपुर, मणिपुर नाम का एक प्राचीन गांव था, जिसको चेंज करके किसके रूप में परिवर्तित किया गया, नगर के रूप में परिवर्तित किया गया। ये गांव, प्राचीन गांव को चेंज करके नगर के रूप में परिवर्तित किया गया और जिसका उसके बाद नगरपुर में बना और ये रत्नराज रत्नदेव है, ये अपने नाम पे उसको रख दिया रत्नपुर, रत्नपुर, ठीक है। और ये धीरे धीरे क्या हुआ, मतलब बोलचाल भाषा में चेंज होते होते रतनपुर पड़ गया, रतनपुर, ठीक है। तो इस प्रकार इसका नाम हुआ। तो ये पहले कौन से प्राचीन गांव था, आप लोग को क्वेश्चन पूछेगा कि रतनपुर का मातृ गांव कौन था, मातृ गांव कौन सा है, तो दे देगा मणिपुर दे देगा, ठीक है। मणिपुर के बाद ठठारी दे देगा, ठठारी के बाद शक्ति, उसके बाद आप लोग को दिया जाएगा पाली। तो आप लोग टिक मारना मणिपुर, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा, समझिएगा, ठीक। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 19, किस नगर को उसकी समृद्धि के कारण कुबेरपुर या कुबेर का नगर की उपमा दी गई है? कुबेरपुर मतलब यहाँ क्या है, जो धन संपदा है वो ज़्यादा होगा या कुछ भी चीज़ जो होगा वो ज़्यादा होगा, अच्छा चीज़, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी रतनपुर। क्योंकि जब इसको नगर बनाया गया तो अब तो हर चीज़ यहाँ आ जाएगा ना राजधानी में। ज़्यादातर देखिए हर जो बड़ा बड़ा चीज़ रहता है वो राजधानी में ही रहता है, ठीक। जैसे कि अपना राजधानी क्या है, रायपुर है, है ना, गलत, रायपुर नहीं है, नया रायपुर है, याद रखना, नया रायपुर अपना राजधानी है, नया रायपुर, ठीक। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 20, किस कलचुरी शासक ने सकल कोसलाधिपति की संज्ञा धारण की है? तो सकल कोसलाधिपति की संज्ञा, इसको मैं मेरे ख्याल से क्वेश्चन रिपीट हुआ है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा पृथ्वीदेव प्रथम, ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर होगा। देखिए पहले का जो क्वेश्चन था वो सकल कोसलाधिपति का उपाधि धारण किया था, ठीक है, और इसमें जो संज्ञा धारण किया है मतलब इसका पदवी हो गया। तो ये जो अलग अलग हुआ है ये कलचुरी शासक का है, ठीक है, और उस टाइम जो था वो क्या था, दूसरे शासक का है, उस टाइम ऑप्शन में दूसरा दिया होगा, तो इसको आप लोग याद रखिएगा, ठीक। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। जो क्वेश्चन नंबर मैं आप लोग को मेरे ख्याल से किसमें बताया हूँ, 13 नंबर के क्वेश्चन में आप लोग को बताया हूँ, उसमें आप लोग जाके उसको अच्छे से पढ़िएगा और इसको अच्छे से पढ़िएगा, दोनों में अंतर है, ठीक है। इस क्वेश्चन को आप लोग को घुमा के पूछेगा यदि तो आप लोग से छूटना नहीं चाहिए। किस टाइप से पूछेगा, तो किस शासक ने, किस शासक ने, किस शासक ने सकल कोसलाधिपति की संज्ञा धारण की, इस टाइप से पूछ देगा। ऑप्शन में दे देगा ए में पृथ्वीदेव, पृथ्वीदेव प्रथम, ठीक है, और बी में दे देगा ऑप्शन में क्या दे देगा, महाशिव तिवरदेव, ठीक। बी में क्या देगा? महाशिव, शिव में छोटे की मात्रा रहता है ना, तिवरदेव। और सी में दे देगा ऑप्शन उदयन, और डी में दे देगा ऑप्शन ए और बी। तो आप लोग किसको टिक कीजिएगा, इसका कमेंट करके बताइए किसको आप लोग टिक कीजिएगा, पृथ्वीदेव प्रथम और महाशिव महाशिव तिवरदेव, या फिर उदयन, या फिर ए और बी। तो देखिए कमेंट करके बताने से पहले आप लोग सुन लीजिए, जो पृथ्वीदेव प्रथम है ये है कलचुरी शासक, कलचुरी शासक है ना, इसको भी कोसलाधिपति मिला है। और बी है ये है, ये मेरे महाशिवगुप्त तिवरदेव, ये आता है ये पांडुवंशीय, पांडुवंश के शासक है, ठीक है, पांडुवंशी शासक है। तो इस प्रकार ये दोनों को मिला हुआ है, तो इस प्रकार ए और बी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। इस टाइप से आप लोग को अच्छे से निचोड़ निकाल के पढ़ना है। तो ये जो 20 प्रश्न है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोग की एग्जाम की दृष्टि से, इसका आप लोग नोट्स बनाइएगा, ठीक है। और यदि आप लोग को वीडियो अच्छा लगा या फिर पढ़ाने का जो मेथड है, देखिए पढ़ाने के मेथड में दो मेथड है, एक तो आप लोग को ऑप्शन के थ्रू क्या करके बताना है, ऑप्शन के थ्रू एक्स्ट्रा फैक्टर के रूप में आप लोग को पढ़ाना है, ठीक है। दूसरा मेथड है कि आप लोग को पूरा थ्योरिटिकल पढ़ाना है, ठीक है। या तीसरा मेथड जो है ये अन्य कोई प्रकार का, या चौथा मेथड अन्य जो भी है, ठीक है। तो आप लोग कमेंट करके ये बताना फीडबैक के रूप में कि आप लोग कौन से मेथड से पढ़ना चाहते हैं, कौन से मेथड से, ठीक है। ये इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि देखिए मेरा पढ़ाना तो मैं किसी भी मेथड से पढ़ा लूँगा, लेकिन आप लोग को समझने के ऊपर है। अब मान लीजिए मैं आप लोग को पढ़ा दिया, इतना सारा वीडियो आप लोग को दे दिया और आप लोग को समझ में नहीं आ रहा है, तो मेरा पढ़ाने का मतलब क्या हो जाएगा, मेरा पढ़ाने का मतलब जीरो, ठीक है। तो आप लोग को समझ आना चाहिए, और वो समझ कैसे आएगा वो आप लोग मेरे को बताइए पहले कि आप लोग को किस टाइप से पढ़ाने से अच्छे से समझ आएगा, उसके बाद मैं आप लोग को उसी मेथड से आप लोग को पढ़ाऊँगा। तो कमेंट ज़रूर करके बताइएगा, क्योंकि इससे आप लोग के फीडबैक के बारे में पता चलेगा और जो भी स्टडी है उसको अच्छे से इम्प्रूव किया जाएगा, क्योंकि अभी ही स्वर्णिम काल है समझिए आप लोग के जॉब के लिए, ठीक। तो तैयारी अच्छे से करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही।